ये गोल्डन सनमीरा है, ठीक है, इसको जगुआर।
जगुआर।
हाँ, और ये है चेकर बोर्ड है, एक ये हेकल टर्कॉइज हेकल है, ब्लू टर्कॉइज हेकल है, ये फुजी रेड है, ठीक है।
हाँ बताइए। फुजी रेड। अच्छा अच्छा।
सारे फंगस लग गया, वाइट हो गया है।
और इधर देखिए, इधर बहुत सारे गोल्ड फिशेस है, मतलब रेड कैप
ये प्लांटेड का साथ रह सकता है, डिस्कस का साथ रह सकता है। बड़ी वाली ये मेल है, हाँ ये मेल है, इसके साथ ये वाले फीमेल है।
बड़ी वाली मेल।
सुपर हाई बैक है, पूरा गोल्डन। 20 डेज क्वारंटाइन हो चुके हैं और दो शेप बहुत बढ़िया है इसका। एक ट्यूब अभी भी डाउन नहीं हुआ है, मगर लग रहा है ये ब्लैक घोस्ट नॉर्मल। हाँ,
और ये पीछे वाला एल्बिनो।
एल्बिनो वाला ये है एलन क्वायर, ठीक है।
और पीछे Silver arowana.
पीछे में नॉर्मल
आपका 2.85 to 3 inches.
Box stop है, क्योंकि ये चेकर बोर्ड सुपर हाई बैक है पूरा। तो वही जो बीच वाला कस्टमर्स है, जैसे जिसमें गोल्ड फिश, एंजल, बाकी वगैरह वगैरह थे, वो सभी एकदम ही करीबन शायद मार्केट से गायब हो गए या तो जो भी है। हाँ, ये मेरा सोच है, हाँ सबका अलग अलग सोच हो सकता है, ठीक है। हाँ, एक चीज़ सारे कस्टमर्स को मैं बोलूँगा, आप लोग प्लीज़, हम लोग जितने सारे सेलर्स हैं इंक्लूडिंग मी, आप लोग हम लोग को हार्ट से कंपेयर मत कीजिए, क्योंकि हार्ट का मच्छी अलग होता है। हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर मच्छी को क्वारंटाइन करते हैं, क्वारंटाइन करके बेचते हैं, ताकि हॉबिस्ट का पास जब जाए तो वो हॉबिस्ट का हॉबी ना मर जाए, क्योंकि आप हाथ से मच्छी लेते हो, 15-20 दिन में मच्छी का कुछ इधर उधर हो जाता है, फिर क्या होता है, चलो 3 बार 4 बार 5 बार आप ट्राई कर लिए, फिर अगर उसका बाद भी नहीं सर्वाइव कर पा रहे तो क्या होगा, डेफिनेटली आपका हॉबी मर जाएगा। और वो एक्वेरियम क्या होगा, एक शो पीस हो जाएगा, उसमें कुछ दिन बाद बच्चे लोग का किताब आ जाएगा उसके अंदर, हाँ, या तो कुछ मॉडल वॉडल सजा के रख दोगे आप, हाँ, कहीं पे फ्रिज के ऊपर हुआ कि कहीं पे शटर के ऊपर हुआ, आप उठा के रख दोगे। हॉबी क्या हुआ, ख़त्म हो गया। एक हॉबी ख़त्म होना मतलब एक कस्टमर गायब मार्केट से।
ठीक।
आज हर दिन ऑल ओवर इंडिया से अगर 10 से 15 कस्टमर भी गायब होते हैं तो आप एक बार समझ के कैलकुलेशन कर लीजिए कि 365 दिन में कितना कस्टमर गायब हो रहा है।
और ये भी चीज़ चल रहा है, आपका पास से कोई भी हॉबीस्ट मछली खरीद के वो भी सेलर बन जाता है। <laughs> मैं देखा था इसीलिए बोल रहा हूँ।
देखिए ये बात आप जो बोल रहे हो ये 100% सच है, 100% सच है।
एक गलत बोला है कि
आप यकीन नहीं करोगे, बहुत बंदे आते हैं मेरा यहाँ पर डिस्कस देखते हैं, डिस्कस का वीडियो बनाऊं, हाँ बनाओ, मुझे क्या मतलब है, फर्स्ट सेल है बनाऊं। 5-6 दिन बाद मैं देखता हूँ इस इंस्टा में मेरा डिस्कस का वीडियो, मैं उसको पूछता ए भाई ये कौन देने बोला था? हाँ वो सेलर है। हाँ वो कहाँ से सेल करेगा मुझे पता नहीं, वो डिस्कस दिखा के क्या सेल कर रहा है मुझे पता नहीं है, ठीक है। तो अभी मैं जो सोचा हूँ हाँ कि इस बार हम क्या करेंगे, और भाई आज के ज़माने में don't take me otherwise, हाँ प्लीज़ सब कोई मत बजे, सब बंदे टेकी बंदा है, हाँ चाहे आप जितना भी यहाँ पर कोई विनाइल में अपना स्टिकर लगा हुआ जो भी लगाओ, मतलब वो स्टिकर को भी गायब कर देता है फ्रॉम the video. हाँ एस इतना अच्छा उन लोग क्या कहते हैं आप लोग टेक्निकली मुझे पता नहीं है उतना, हाँ करता है कि गायब चीज है नहीं, मेरा लिखा हुआ चीज नहीं है। आप यकीन नहीं मारोगे, ये वाला मैं दिखा रहा हूँ सुपर हाई बैक, हाँ सुपर हाई बैक है, पूरा ऊपर का पूरा ब्लू है होगा, ठीक है, हाँ
हाँ राइट, है।
ब्लू बेस, हाँ इसमें हम गायब, हाँ हाँ super high back, super high back, हाँ नीचे में ब्लू बेस लिखा हुआ है, ठीक है, हाँ हाँ ठीक है।
हाँ अच्छा HBG, अच्छा SHBG। अच्छा हाँ ओके
अब यकीन नहीं करोगे इसका वीडियो लेके कब गया मुझे भी पता नहीं है, कौन कस्टमर है मुझे भी पता नहीं है। कल देख रहा हूं साला ये नंबर ही चेंज कर दिया। मैं बोल रहा हूं भाई साहब हाँ तुम मेरा वीडियो दिखा रहे हो, मेरा टैंक का मेरा हैंडराइटिंग में लिखा हुआ है, हाँ नंबर यहाँ पर जो भी नंबर है उसको चेंज करके दूसरा नंबर लगा दिया। मैं सोच रहा हूँ तुम जरा सर्टिफिकेट कहाँ से दोगे उसको। ये अगर इसको कोई भी टैग इनेबल करके टैग प्रेस करता है, उसका टैग में घंटा तुम्हारा वो नंबर आएगा।
वो देख के वो बेच रहा है, ठीक है, और वो सेलर है, वो बात भी कर रहा है। और अब हम क्या बोले कुछ समझ में नहीं आ रहा है। छोड़िए, चलो चलो आगे बढ़ते हैं। तो जितने बोलेंगे तो बहुत दिक्कत है, हाँ दिक्कत हो जाता है।
दिक्कत हो जाएगा, राइट। और दिखाइए इधर इधर।
हाँ इधर आए, हाँ इसमें गोल्डन सनमीरा है, जो येलो येलो फेस देख रहे हैं आप, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
हाँ ये गोल्डन सनमीरा है, ठीक है।
हम्म।
और इसमें
एक पीछे एक है डॉटेड वाला
पीछे एक डॉटेड वाला जो है वो येलो रेफ्लेशिया है,
रेफ्लेशिया, ओ अच्छा अच्छा।
वो येलो रेफ्लेशिया है, ठीक है।
हम्म हम्म।
और यहाँ पर थोड़ा एक मैजेस्टिक रेड है, ठीक है, मगर ये कलर फेड कर दिया पता नहीं क्यों अचानक, ठीक है।
अच्छा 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 अच्छा।
चलिए इस टैंक में आ जाते हैं।
ये डर के कलर छोड़ दिया ना
हाँ हो सकता है कि थोड़ा स्ट्रेस ले लिया होगा। इसमें है ब्लड ईगल चेकर बोर्ड्स सब।
सब। अच्छा अच्छा, इंच थोड़ा बताइए कितना
ये करीबन है आपका 2.85 to 3 inches, ठीक है। इस टैंक का मोटा प्राइस करीबन आप पकड़ के चलो अंदाज़ा करीबन 1000 से 1200 रुपया के बीच में, ठीक है।
बीच में। और नेक्स्ट
नेक्स्ट में इसमें है, इसको जो कहते हैं ये वाला जो दिखा रहा हूँ मैं सामने वाला, ये है Alan quail, wild Alan quail, wild Alan quail है, ठीक है।
सामने वाला, हाँ। Allen Allen quail, okay अच्छा।
ये जो आ रहा है ये वाइट बटरफ्लाई है,
वाइट बटरफ्लाई, वाह।
ठीक है। ये एकदम फाइन स्पॉट वाइट बटरफ्लाई है।
फाइन, एकदम बहुत ही अच्छा लगा भैया,
हाँ एकदम पीछे में और एक है वाइट बटरफ्लाई, वो इम्पोर्टेड है, सिंगल एक पीस ही है, ठीक है।
एक पीस ही है। अच्छा, इधर मेल एंड फीमेल सब कुछ है क्या? ना ना नहीं है।
इसमें मेल फीमेल देखिए, वो जो बड़ी वाली वाइट बटरफ्लाई है उसमें हम बता देंगे कि मेल फीमेल, ठीक है। मगर ये जो अभी भी साइज है इसमें 90% हम मेल फीमेल बता देंगे। इसमें बॉक्स चेकर बोर्ड है,
बॉक्स एकदम पीछे ना सामने वाला?
ये जो चेकर बोर्ड है सारे बॉक्स चेकर बोर्ड है।
ओ बॉक्स, अच्छा अच्छा, ये सारे, अच्छा अच्छा।
ये देखिए इसका चेक सब box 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 stop है, क्योंकि ये चेकर बोर्ड और ये चेकर बोर्ड डिफरेंस में मिलेगा आपको, ठीक है।
डिफरेंस, हाँ राइट।
इसका चेकर बोर्ड आप देखोगे कि कुछ बॉक्स कुछ ऐसा स्प्रेड आउट किया हुआ है, मगर ये पूरा एकदम बॉक्स चेकर बोर्ड है, ठीक है।
बॉक्स बॉक्स राइट। इसका जो साइज
इसका साइज है 3.75 इंचेस टू 4.25 इंचेस।
और जो अप्रॉक्स जो price range
Price range इसका है 1300 से 1500 रुपये
1300 से 1500 रुपये। ओके, इस टैंक का है।
इस टैंक का।
खूबसूरत जो टैंक देखिए, बहुत बढ़िया मछली है, क्लाउन लोच, ठीक है। प्लांटेड एक्वेरियम का तो मछली है ना, प्लांटेड का।
ये प्लांटेड का साथ रह सकता है, डिस्कस का साथ रह सकता है, आप इसको पैरट के साथ छोड़ सकते हो, अरवाना का साथ छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत होता नहीं है, ठीक है।
ओके, अच्छा
क्लाउन लोच इसका साइज है करीबन एक फिंगर, ठीक है।
अच्छा,
एक फिंगर मतलब आप पकड़ के चल सकते हो 3 से 3.5 इंच, ठीक है, साइज है ये।
ओके,
इसका प्राइस रेंज करीबन है 325 टू 375 का बीच में।
बीच में।
और इधर एशिया
ये तो एशियाटिक आप देख ही चुके हो।
बड़ी
इसमें दो कंफर्म्ड पेयर है एकदम। ये बड़ी वाली ये मेल है, हाँ ये मेल है, इसके साथ ये वाले फीमेल है, ठीक है।
बड़ी वाली मेल, अच्छा फीमेल है, अच्छा।
वो पीछे जो घूम रहा है, ठीक है, वो फीमेल है, उसका मेल पीछे घूम रहा है, ये बड़ी वाली के पीछे, हाँ ये वाले जो आ रहा है सामने, हाँ
अच्छा इधर, अच्छा ये पूरा सिलेक्टेड पेयर है,
एकदम सिलेक्टेड, एकदम कंफर्म पेयर है, एकदम एकदम कंफर्म पेयर है इसमें।
पेयर है, ओके। और इधर सेनेगल, सेनेगल
इधर में सेनेगल है, एल्बिनो सेनेगल है और एंडीचेरी है, हाँ
एनडी चेरी सेनेगल, और ये पीछे वाला है एल्बिनो नॉर्मल।
एल्बिनो सेनेगल है, नॉर्मल एल्बिनो, वो तो मस्ट है।
और इसका जो थोड़ा कीमत का अंदाज दीजिए।
इसका एल्बिनो करीबन आप पकड़ के चलो 200 करके पीस, हाँ ठीक है, एकदम सेट मच्छी है। आप इसको ड्राई खिला सकते हो, नॉर्मल ऑप्टिमम 3 in 1 खिला सकते हो, टेट्राबिट्स खिला सकते हो, जो भी एनिमल प्रोटीन आपको चाहिए आप खिला सकते हो। एकदम एकदम पूरा सेट मछली है, कोई दिक्कत नहीं है इस मछली लेके, ठीक है।
ओके।
ये हो गया आपका। यहाँ पर अच्छा feather black ghost normal 4.5 inch to 5 inches, हाँ सब नहीं है, मिला जुला के।
यहाँ पर है feather black ghost, black ghost normal सब मिला जुला के
जैसे ये बड़ी वाली है 5 इंचेस, हाँ ये जो बड़ी वाली है 5 इंचेस, उसके पीछे वाला है 3.75 इंचेस, ठीक है।
बड़ी वाली है जी। अच्छा, और ये ड्रिफ्टवुड है,
हाँ ये ड्रिफ्टवुड नहीं है, ये है बॉगवुड,
बॉगवुड। और ये वाला ऊपर वाला प्लास्टिक।
वो प्लास्टिक है।
अच्छा,
ये प्लास्टिक हम लोग दे के रखते हैं फेदर में, ताकि ये फेदर अगर बाई चांस फाइट उट करे तो प्लास्टिक के अंदर वो जैसे हाँ हाइड हो जाएगा।
हाइडिंग हो जाएगा।
मतलब सोच लीजिए ए बी दो मछली लड़ रहा है, ठीक है, हाँ जो ज़्यादा एग्रेसिव होगा क्या करेगा, जो सबमिसिव होगा जो दूसरा वाला, सोच लीजिए बी सबमिसिव है, बी क्या करेगा, या तो बॉगवुड में छुप जाएगा या तो वो प्लास्टिक में जाके 3-4 मिनट के लिए रहेगा। तो ए क्या करेगा, पहले एक्वेरियम में ढूंढता रहेगा उसको मारने के लिए, जब नहीं होगा तो ऑब्वियसली हम लोग की तरह वो भी थोड़ा शांत हो जाएगा, जब शांत हो जाएगा वो निकल के आ जाएगा।
अच्छा, निकल के आ जाएगा।
तो इसीलिए हम लोग प्लास्टिक रख देते हैं, क्योंकि कभी कभी जब मल्टी वो फेदर है, हाँ मेरा आइडिया से सबको ही देखिएगा प्लास्टिक या तो बॉगवुड या तो कुछ हाइडिंग स्पेस, वो तो कुछ ना कुछ रख ही देता है, हाँ मटका उल्टा करके। अब देखिएगा ये जस्ट टू प्रोटेक्ट लड़ाई फेदर के बीच में।
ओके दोस्तों, इधर देखिए, इधर जो मछली है ये सुपर HBG है, हाई
सुपर हाई बैक है, पूरा गोल्डन बेस आपको दिखाई दे रहा है, इसका गोल्डन शाइन। ये 9.5 इंचेस है,
9.5 इंच।
हाँ इस सुपर गोल्डन हाई बैक है,
अच्छा अच्छा अच्छा, ये इम्पोर्टेड है ना,
हाँ प्योर इंपोर्टेड है, मलेशियन है, with certificate, chip in build.
Malaysia। Okay,
मेरा पास जितना अरवाना है सारे chip inbuilt with certificate है, बिना सर्टिफिकेट के कुछ नहीं है। हाँ, सिल्वर छोड़ के।
जो मछली रखते हैं सब लोकल फिशेस है इधर, तो हम लोग देख लेते हैं। इधर देखिए, इधर जो टैंक देख रहे हैं एंजल का टैंक है, इधर ब्लू एंजल है इधर एंड प्लेटिनम एंजल है, ठीक है। बहुत सारे एंजल मिल जाएगा दादा के पास। और इधर देखिए, इधर विडो भी रखते हैं थोड़ा बहुत, मतलब कस्टमर के डिमांड के लिए विडो रखते हैं, ठीक है। तो मिला जुला के ये बहुत सारे कलर इधर है। और इधर देखिए, इधर भी सेम विडो रखते हैं कस्टमर के लिए। और इधर देखिए, इधर बहुत सारे गोल्ड फिशेस है, मतलब रेड कैप है मिला जुला के, बहुत कितना अच्छा लग रहा है। देखिए इधर जो टैंक का फुट कितना है?
ये 5 फुट हाइट है, 1 फीट डेप्थ है, 1.5 फीट।
1.5 फीट। और बताइए क्या बोलना चाहते हैं आप?
हाँ, ये जो गोल्डफिश रेड कैप आप ऑरेंडा देख रहे हो, ये सब red cap, giant red cap oranda का बच्चा है, ठीक है।
अच्छा। हम्म
ये जिसको एक हॉबिस्ट को मैंने दिया था, हाँ, अब हॉबिस्ट मेल फीमेल देख के मैं दिया था 4 पीस।
हम्म हम्म
हाँ, उसमें एक पेयर का बच्चा निकला है करीबन 575 पीसेस। जितना बच्चा था मैंने सारे बच्चा इसका उठा लिया। इसका मदर फादर का हम फोटो हम दे देंगे, आपका वीडियो फोटो दोनों ही दे दूंगा, तो वो आप लोग को दिखा देगा मदर फादर। इसका मदर का जेली अगर देखिएगा तो सच बोलूं मैं एक्वेरियम पकड़ के मॉन्स्टर कॉक फ्लावर हॉर्न भी शर्मा जाएगा।
हम्म
इसका मदर का अगर जेली का थिकनेस दिखेगा, जस्ट एकदम ऐसा लगता है कि एक पूरा सर के ऊपर एक फूल गोभी बैठा हुआ है, पूरा पूरा गोभी, और एकदम पूरा हाई लेवल ऑफ मार्किंग है उसका।
गोभी। अच्छा।
उसका मदर फादर हम दोनों के ही दिखाएंगे, ठीक है।
और इधर है सिल्वर सर्क, सिल्वर सर्क मिल जाएगा दादा के पास भी, ठीक है दादा।
ये है सिल्वर शार्क, ठीक है। यहाँ पर कुछ सिल्वर अरवाना है, उसका साथ एक RTG है।
RTG है,
हाँ, ये इंडोनेशियन है, मलेशियन नहीं है।
इंडोनेशियन अरवाना।
हाँ, ये इंडोनेशियन RTG है।
अच्छा, ये सामने वाला।
हाँ, सामने वाला जो घूम रहा है, ठीक है।
और पीछे silver arowana, normal silver.
पीछे में normal silver है, नॉर्मल सिल्वर।
Silver का थोड़ा अंदाज दीजिए, प्राइस का थोड़ा।
सिल्वर देखिए, ये सेट सिल्वर है, करीबन आप पकड़ के चलो 750 से 800 रुपया पीस अभी, ठीक।
ओके, ठीक है। तो जो ब्रीडिंग रूम है तो इधर आ गए हम। तो सब जो देख रहे हैं इधर जो टैंक है सारे फिशेस ब्रीडिंग पेयर है, इधर कोई भी मछली सेलिंग के लिए नहीं है, राइट?
हाँ, ये बस सारे कोई भी ब्रीडिंग पेयर फॉर सेल नहीं है अभी फिलहाल, ठीक है।
हाँ हाँ, ओनली सिर्फ दिखा रहा है, डिस्प्ले कर रहा है ओनली दिखाने के लिए।
हाँ, इसका बेबीज अगर होगा तो हम बेबीज सेल करेंगे, मगर फिलहाल हम आपको दिखाएंगे क्योंकि मैं टाइम नहीं दे पा रहा हूँ, तो क्या दिक्कतें हो रहा है वो मैं आज दिखाऊंगा आप लोग को।
ओके, इधर से शुरू करिए।
हाँ, तो अब देख लीजिए। हाँ,
तो बताइए इधर कौन सा कौन सा दो ठो तो है। हाँ बताइए।
ये फुजी रेड है, ठीक है,
फूजी रेड, अच्छा अच्छा। और पीछे
ये फुजी रेड है, वो है गोल्डन स्पॉटेड है।
गोल्डन स्पॉटेड,
वो एक्चुअली मेल जो है वो वाली मेल, पीछे वाली मेल है, ये वाला फीमेल है।
ये वाला फीमेल, अरे पीछे वाला ये वाला मेल।
हाँ, ये वाला फीमेल है, ये वाला मेल है,
ये देखिए।
ये रॉबर्ट लिम का है, ठीक है।
अच्छा,
और ये वाला है ना का,
नाका, ओके।
ना डिस्कस का।
अच्छा, और ये एक ही दिया हुआ है इधर,
ये इसको कहते हैं ब्रीडिंग कोन, ठीक है।
ब्रीडिंग कोन।
कुछ कुछ फिश होता है जिसका आदत रहता है कि ब्रीडिंग कोन में अंडा दे, ठीक है।
हम्म हम्म
कुछ कुछ फिश होता है, अब जितना भी ब्रीडिंग कोन दो वो जाके देगा आपकी ग्लास में, ग्लास में ही देगा, ठीक है।
हम्म ग्लास में ही देगा। अच्छा।
वो ब्रीडिंग कोन एक्सेप्ट नहीं करता, मैं दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो वो जैसे ये इसका आदत है कि ये ग्लास में नहीं देगा, ये ब्रीडिंग कोन या तो कोई आप टाइल्स, टूटा हुआ टाइल्स दे दीजिए, जैसे एंजल को दिया जाता है, टूटा हुआ स्टाइल टाइल्स दे दीजिए, उसमें वो अंडा देगा, ठीक है।
टाइल्स। ओके,
ये वाला टैंक है, ये मैप है,
इसका नाम है मैप।
मैप।
ओके, बहुत एक्टिव है देखिए दोस्तों।
ये वाली फीमेल है, फीमेल कुछ ज़्यादा ही एग्रेसिव है इसका, ठीक है।
फीमेल। अच्छा अच्छा अच्छा।
और ये वाला है male,
Male, okay, male and female.
male and female. देखिए इस ये ब्रीडिंग टैंक है मगर इसमें कोन नहीं दिया हुआ है।
अच्छा, इसका कैरेक्टर
हाँ, इसका कैरेक्टर है या तो वो थर्मोस्टेट पे देगा या तो वो इस साइड वाली जो कांच है इस साइड वाला कांच में ही देगा।
हाँ हाँ। अच्छा
कभी भी आज तक जिंदगी में ना पीछे में ना ये वाला दाहिने तरफ कांच में दिया है वह अंडा, वो बाएं की तरफ तक कांच में ही देगा।
अच्छा।
पता नहीं क्या सिक्योरिटी वो महसूस करता है। हाँ, हो सकता है कि उस तरफ में सिक्योरिटी उसका ज़्यादा है लगता है, तो उस कोन में ही देता है वो, ठीक है।
ओके, और उधर
इधर में है हेकल, हेकल पीछे है, देखिए प्योर हेकल में वो बीच में बैंड रहेगा, जो काली वाली मोटी बैंड रहेगा।
हेक्कल। काले वाले मोती।
ये हेकल टर्कॉइज हेकल है, ब्लू टर्कॉइज हेकल है। उसका साथ नीचे देखिए कोबल ब्लू हेकल है, हाँ कोबल ब्लू हेकल।
Cobalt blue.
नीचे में आप देखिए था हेकल क्रॉस कोबल ब्लू का, और ये वाला है कोबल ब्लू हेकल।
हाँ।
देखिए बीच वाला लाइन मोटा है, ब्लैक, डार्क ब्लैक। वो अभी फिलहाल कोन के पीछे अंडा दिया हुआ है, इसीलिए फीमेल अंडा को गार्ड कर रहा है, अंडा दिया हुआ है।
अच्छा अच्छा, अंडा दिया हुआ है।
इसका आदत वही है कि वो हमेशा पीछे की तरफ देता है, सामने की तरफ नहीं देता है।
अच्छा, नहीं देते।
इसका बाजू वाला टैंक हम दिखाएंगे आपको, इसका है हमेशा राइट हैंड साइड में दिया गया है। इसमें ईका है, हाँ ICA red, उसका साथ blue rim red cover female है।
इका। अच्छा अच्छा अच्छा,
हाँ, इसका हम दिखा रहे हैं। देखिए हम क्यों बोल रहे हैं कि हम मेंटेन नहीं कर पा रहे, ये अंडा दिया हुआ है, ये देखिए आप फोकस कीजिए, देखिए हाँ, मगर अंडा सारे फंगस लग गया, वाइट हो गया है, ये हैच नहीं करेगा।
राइट, ये देखिए दोस्तों। हाँ, ऊपर ऊपर फंगस लग गया, राइट।
हाँ लग गया है, हाँ मैं मेंटेन नहीं कर पा रहा हूँ। हाँ, पानी का TDS more than 100 जा रहा है अभी फ़िलहाल, ठीक है। तो इसीलिए ये दिक्कतें आ रहा है मेरे लिए, मेरे पास टाइम शॉर्टेज हो जा रहा है, तो इसीलिए नहीं हो पा रहा है ये अभी।
कोशिश करूँगा नेक्स्ट महीने में थोड़ा बहुत इसको रेगुलेट करने के लिए, हाँ, क्योंकि एटलीस्ट एक क्लच निकालूंगा। मेरे पास अभी यहाँ पर 4 ब्रीडिंग पेयर है और मेरा जो ब्रीडिंग सेंटर है उसमें पहले था 47, अब उसको घटा के मैंने 21 तक उतारा, 23 तक उतारा है, ठीक है।
हम्म हम्म।
कुछ ब्रीडिंग पेयर्स मैंने सेल कर दिया due to lack of time, lack of maintenance, ठीक है। वहाँ से कुछ ब्रीडिंग पेयर मैं सेल कर रहूँगा और हाँ उसको घटा के 15 तक लाऊंगा। मैंने 8 पेयर और मुझे सेल करना है, ठीक है। वो टाइम एंड अगेन अगर आप लोग मुझे यूट्यूब तो नहीं, फेसबुक या व्हाट्सएप में फॉलो करोगे तो स्टेटस में हम देते रहेंगे कि this pair is for sale, this pair is for sale, ठीक है। मोर और लेस सबका क्लच साइज़ करीबन वहाँ पर जो है उस करीबन 65 70 55 to 70 आप पकड़ लो, 65 हम नहीं बोलेंगे, 55 to 70 आप पकड़ लो, ठीक है।
अच्छा।
वो क्लच साइज़ में चलता है वहाँ का। देखिए ये अभी एक चीज़ दिखा रही है, ये देखिए ये फीमेल अभी हीट पे है, वो बुलिंग कर रहा है मेल को।
और
फीमेल हीट पे ऑलरेडी आ चुका है, हाँ, मेल अब तक रेडी नहीं हुआ है।
अच्छा।
तो फीमेल क्या कर रहा है, मार रहा है उसको, मेल को, ठीक है, to come in to heat. हाँ, क्योंकि फीमेल का अगर आप फीमेल नोटिस करोगे, फीमेल का देखिए जो पेट है, हाँ, उसमें एक फॉर्मेशन हो रहा है और एक ट्यूब अभी भी डाउन नहीं हुआ है, मगर लग रहा है ये 3-4 दिन में एक दे देगा, मगर मेल अब तक भी रेडी नहीं।
Coming to हम्म हम्म हम्म
देखिए बुलिंग कर रहा है, वो मार रहा है वो, हाँ
मार रहा है। राइट।
वो देखिए this is the bullying उन लोग करते हैं। मतलब इसका मतलब ये है कि फीमेल रेडी है, मेल अब तक रेडी नहीं है।
रेडी नहीं है। हम्म
तो अगर ये फीमेल बाई चांस अंडा दे दिया 2-3 दिन में तो ये भी इनफर्टाइल जाएगा, 100% इनफर्टाइल जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। इनफर्टाइल।
इसको लेके कसरत करना मतलब बेवकूफ़ी वाली बात हो जाएगी, ठीक है। अगर मैंने देखा कि कल परसों तक मेल हीट पे आ गया है तब समझ में आएगा मुझे कि क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है।
ओके। और नीचे क्या है इधर?
नीचे है सारी इम्पोर्टेड डिस्कस है, ठीक है।
वाह, ये देखिए।
ये मार्क 10 का, ठीक है। इसमें जागुआर मैप है दो ठो, एक पेयर है जागुआर मैप की, ये मेल है जागुआर मैप का, वो पीछे फीमेल है, वो जो घूम रहा है, ये जो नीचे जा रहा, देखिए इसका हर चेक का अंदर एक एक करके ब्लैक रेड स्पॉट है।
अच्छा, ये वाला, हाँ, ये वाला रेड स्पॉटेड है।
हाँ, this is called the jaguar.
Jaguar. अच्छा
हाँ, और ये है चेकर बोर्ड है, एकदम ब्लड ईगल चेकर बोर्ड है, और रेफ्लेशिया है एक पीस।
अच्छा। हम्म। अच्छा, this is for sale और not?
हाँ, this is for sale,
Okay okay दादा, thank you.
this is for sale.
Okay.
हाँ, more or less 20 days quarantine हो चुका है और 2-3 दिन में क्वारंटाइन और करूँगा, ठीक है। इसमें है सॉलिड येलो, हाँ भाग गया, सॉलिड येलो है और येलो चेकर बोर्ड है, एकदम फाइन चेकर बोर्ड है येलो।
भाग गया। <laughs> येलो चेकर बोर्ड है, ये भी सेलिंग के लिए है।
हाँ, ये भी सेलिंग के लिए। इस टैंक का मोर और लेस कॉस्टिंग है 950 to 1100, आप पकड़ के चलो, ठीक है।
1100 तक। ओके। ब्लड लाइन का।
हाँ, ये प्योर आईपी ब्लड लाइन का RBD है, that is royal blue
रॉयल ब्लू डायमंड, अच्छा।
इसका अगर ब्लू डायमंड का शेप बहुत बढ़िया है इसका, और कलर आप देखिएगा कि एक आता है नॉर्मल ब्लू डायमंड जो फेड फेड होता है, ठीक है। इसका फिनेज भी देखिए, फिन्स में पूरा डार्क ब्लू है एकदम, इवन की फेस जो है एकदम ग्लिटरिंग ब्लू है, रॉयल ब्लू डायमंड RBD।
एकदम राइट। ये सामने वाला ना,
सामने वाला RBD है वो मेल है, सामने वाला 100% मेल है, वो मेल है, उसके ऊपर में है जो उसके बाजू में है, ये वाला सामने वाला फीमेल है, ये फीमेल है।
ये वाला फीमेल है।
पीछे में जो जा रहा है ये वाला जो एकदम पीछे में देखो बड़ी वाली है, हाँ वो फीमेल है।
हाँ हाँ राइट, हाँ हाँ फीमेल है, अच्छा।
इसमें करीबन 3 मेल है और 5 फीमेल है।
तो दोस्तों जो जो कलेक्शन इसी वीडियो का माध्यम से सौरभ दा दिखाए, तो आप लोग देखा ही था, बहुत सारे कलेक्शन उनका पास आए हैं, नया नया स्टॉक। तो आज 25 अगस्त है, मैं 2 की 3 दिन का बाद ही ये वीडियो पब्लिश कर दूंगा यूट्यूब में, ठीक है। तो उनका पास जो ब्रीडिंग पेयर उन्होंने बोला है, तो उन्होंने तो वो भी दिखाए, और वीडियो का माध्यम में, ठीक है, बहुत सारे सजेशन दिया हुआ है उधर। आप लोग मत स्किप करके देखिए, क्योंकि आप लोगों का बहुत ही भला होगा, ठीक है। तो आज के लिए वीडियो बस इतना ही था। तो उन्होंने क्या बोलते हैं देख लेते हैं। तो बताइए कुछ व्यूअर्स के बारे में।
सारे व्यूअर्स को आकाश भाई की तरफ से प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए, पहली बात, क्योंकि जब तक आप मोटिवेट नहीं करोगे तो बंदा इतना कष्ट करके वीडियो नहीं बना पाएगा, पहली बात है। और सारे व्यूअर्स के लिए एक चीज़ है कि देखिए ये एक हॉबी है, हॉबी को हॉबी की तरफ रखिए, ठीक है। मच्छी को अच्छा खिलाइए, अच्छी मच्छी चूज़ कीजिए, मेंटेन कीजिए जो मस्ट है मच्छी के लिए, क्योंकि देखिए ये भी एक लाइफ है, ठीक है। जैसे हम लोग लाइफ है, हम लोग का भी लाइफ है, इन लोग का भी एक लाइफ है, इन लोग को अच्छी तरह से रखिए। हाँ, मेरा सारे सबसे गुजारिश है यही बात। तो बस और क्या बोलूँ, अब बाकी तो सब कोई यूट्यूब गूगल देख के चलता है, मगर एक चीज़ प्लीज़ यूट्यूब के सारे चीज़ पे मत जाइए, क्योंकि आप लोग या तो हम लोग जो भी वीडियोस देखते हैं 80% होता है आउट ऑफ इंडिया का भी यूट्यूब वीडियोस। उन लोग का वेदर कंडीशन, उन लोग का क्लाइमेटिक कंडीशन, उन लोग का फूड हैबिट, उन लोग का वाटर कंडीशन हमेशा अलग होता है।
अलग होता है, राइट।
जो भी चीज़ आप करेंगे सोच समझ के कीजिए कि उन लोग ये दवाई दे रहा है, हम भी ये दवाई दिए नहीं। पहली बात है उन लोग का over the counter drugs, that is OTC जिसको उन लोग कहता है, OTC बहुत ज़्यादा वैरायटी में वहाँ पर बाहर में मिलता है, जो हम लोग का यहाँ पर ओवर the counter drugs उतना मिलता नहीं है।
तो अगर बाई चांस कोई आप यूट्यूब में कुछ वीडियो देख रहे हो जहाँ पर ऐसा ड्रग बोला है, वो आप ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाओगे। पहले गूगल में सर्च कर लो कि उसका इंडियन नेम क्या है या तो एशियन नेम क्या है। अगर आप यूएस या जर्मनी या ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की वीडियो देख रहे हो, देखो वीडियो देख के सीखना बहुत अच्छी बड़ी बात है, मगर जैसे हम लोग करते हैं ना, आप भी सोचो, सब व्यूअर्स को बोल रहा हूँ जो स्कूल में जब हम लोग पढ़े हैं कि हिस्ट्री का पूरा पहला पन्ना से 100 वाला पन्ना सब याद है? नहीं याद है। हम लोग क्या आंसर्स भी लिखते थे पॉइंट्स के हिसाब से, ठीक।
हिसाब से
वो भी आप, वही मैं बोल रहा हूँ, वीडियो से बेसिक इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को उठाओ जो बोल रहा है, देखो उसको, फिर समझो, खुद सोचो, हाँ, फिर आप उसको इंटरेक्ट करो।
डायरेक्ट करो, राइट
क्योंकि बात ओपन चीज़ यूट्यूब में रसगुल्ला बन जाता है 15 मिनट में। अगर रसगुल्ला 15 मिनट में आप बना सकते हो तो भैया चलिए हम लोग सब मिलके एक मिठाई की दुकान दे देते हैं, हल्दीराम को भी बीट कर देंगे। बरोबर बात है, <laughs> कोई गलत बात हम नहीं बोलते। हाँ, मगर अगर ये होता तो दुनिया कहाँ से कहाँ चला जाता।
राइट, ठीक ठीक।
ठीक है, 1 घंटा में आप लोग देख रहे हो अभी। अच्छा, salute to ISRO for the beautiful thing.
ओ हाँ Right,
हाँ, ये तो हम लोग भूल ही गए थे, sorry for that. Salute to Ukraine, we are proud to be Indian, पहली बात है।
राइट राइट राइट, मैं भी भूल गया।
हाँ, मगर अगर इसरो का वीडियो देखो 1 घंटा 11 मिनट में, 1 घंटा 11 मिनट में रॉकेट पहुंचा है। हाँ, तो यही बात एक जस्ट एक नॉर्मल जस्ट है, समझ लीजिए, ठीक है।
राइट, दादा आप स्वस्थ रहिए।
हाँ, आप भी स्वस्थ रहिए, सारे व्यूअर्स लोग को स्वस्थ रहिए, हैप्पी रहिए, cool good happy fish keeping. और अभी दुर्गा पूजा आने में बहुत टाइम है, मगर फिर भी in advance happy Durga Puja, happy Ganesh Chaturthi, फिर हैप्पी दुर्गा पूजा।
राइट,
ठीक है, चलिए, ओके।
तो आज एकदम, तो आज के लिए बाय। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द आ रहा है आप लोग का चैनल में, और आप लोग भी स्वस्थ रहिए। तो बाय।